अभी फ़िलहाल हमारे साथ रजनी चौबे है और ये हाल ही में जो कि अभी निरहुआ का जो फिल्म शूटिंग हुआ हमारे उत्तर प्रदेश कुशीनगर में, उसमें ये काम की है। चलिए हम इनसे खास बातचीत करते हैं और आज के इंटरव्यू में ये जानेंगे कि एक गांव की लड़की एक सुपरस्टार के साथ काम करने के लिए क्या-क्या कठिन कठिन काम की है, कैसे मेहनत की है, टोटल बातें हम इनसे जानने का प्रयास करेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
सबसे पहले आपका नमस्ते और आपके चैनल के माध्यम से जितने लोग भी देख रहे हैं उनका दिल से प्रणाम। मेरा नाम रजनी चौबे है।
कितना वर्ष आपका उम्र अभी हो चुका है? लगभग तेरह वर्ष।
तेरह। जी।
आपको लगता है कि आर्यन बाबू से मतलब ज़्यादा उम्र में आप ही एक फिल्म में काम करने गई है, तो इस पर आप क्या कहिएगा?
मैं बस यही कहूँगी कि मैं उस इंडस्ट्री में जा पाई हूँ, वो मूवी बना पाई हूँ, तो मैं अपने दर्शकों के प्यार और सपोर्ट से ही बना पाई हूँ। तो सबसे पहले उनको दिल से धन्यवाद।
क्या चैलेंज रहा आपको मूवी में जाने के लिए? इंस्टाग्राम से जैसे वायरल हुई और बहुत सारे फेसबुक पर आपका रील्स वायरल हुआ, तो उसमें जाने के लिए आपको क्या चैलेंज रहा, क्या उसमें गई तो मूवी में आपको सीखने को मिला?
सीखने को तो मुझे बहुत कुछ मिला और वैसे भी जब बच्चे पैदा होते हैं तभी पेट से नहीं सीख के आते हैं, जब धीरे-धीरे सीखते हैं और दुनिया को देखते हैं तभी सीखते हैं, ऐसे तो कोई सीख के ऊपर से नहीं आता है।
अच्छा, आपके मन में कभी ख्याल नहीं आया कि हमसे बड़े-बड़े जो कि इंस्टाग्राम वाले हैं, चाहे जो भी वायरल लोग हैं, वो मूवी में नहीं गए हैं, तो हम कैसे जा सकते?
तो
कभी आप जाने से पहले सोची थी?
नहीं, ऐसा तो हम कभी नहीं सोचे थे और ना ही ऐसा सोचेंगे। भाई सबका अपना-अपना चॉइस होता है। मेरा चॉइस था कि हाँ, हम मूवी में जाए और तो मैं वैसी मेहनत की और मुझे पब्लिक का प्यार, सपोर्ट, आशीर्वाद सब मिला।
हम्म हम्म
तो अब उनको मन नहीं होगा जाने को, बस वही बात है।
हम्म हम्म। लेकिन इतना सिंपल में जितना आप बोल दे रही हो कि यार हमको मन किया हम फिल्म में चले गए, बहुत सारे लोगों का
वो मन किया नहीं, मेरा बचपन से ही ड्रीम था इस लाइन में जाने का और डांस करने का, एक्टिंग करने का बचपन से ही ड्रीम था, तो मैं बचपन से मेहनत करते आई हूँ।
तो मतलब इतना सिंपल में आप बोल दे रही हो कि मतलब कि हम फिल्म में हमको मतलब कि ड्रीम था हम चले गए। बहुत सारे लोगों का काफ़ी मेहनत करने के बाद करियर ख़त्म हो जाता है, बुढ़ापा आ जाता है, फिर भी फिल्म में नहीं जाते हैं। तो आपका मतलब क्या कहना चाहिए कि उन लोग को वो भी फिल्म में जाकर काम कर सके, क्या उनको पूरा करना चाहिए?
क्यों नहीं? जी जी, उनका मन हो तो वो जा सकते हैं, लेकिन मेरे जाने का बस एक ही था कि मेरे पब्लिक, मेरे जो भी दर्शक हैं वो मुझे प्यार सपोर्ट दिए, तभी मैं आपको इतने सिंपल में बता दी कि हाँ, जिसको मर्जी वो जाता है और जिसको मर्जी नहीं जाता है, जिसका ड्रीम होता है वो अपना पूरा करता है और नहीं तो नहीं करता है।
हम्म हम्म। क्या रोल मिला था बलमा बड़ा नादान में निरहू जी के साथ आपका?
मुझे नीरव जी के साली का रोल मिला था।
निरहू जी के साली का।
जी।
क्या उनमें लगा कि आप ही को चॉइस किए? वहाँ पर तो हज़ारों लोग मिलने आते होंगे, हज़ारों लोग देखने आते होंगे कि हमको काम मिल जाए, हमको काम मिल जाए, लेकिन आपको क्या देखकर वो शामिल किया अपने फिल्म में?
देखिए, अभी ये आप मेरे दर्शक से और निरहू जी से ही जाके आप पूछिएगा।
<laughs>
ये बात तो मैं आपको नहीं बता सकती कि मुझे ही किस लिए चॉइस किया गया है।
हम्म
हाँ, अगर यदि आप मुझसे पूछ रहे हैं कि मुझे क्यों चॉइस किया गया, तो I hope मैं उस लायक हूँ।
हम्म
मेरे पब्लिक मुझे प्यार सपोर्ट देते हैं, तभी मेरे पब्लिक उस लायक समझे तो मुझे रखे हो, मेरे ख्याल से।
हम्म।
जी।
कितना देर मतलब आपका सीन है उस फिल्म में लगभग देखा जाए तो टोटल मिला के?
10-15 मिनट।
दस पंद्रह मिनट का है। ऐसा आपको देखकर कभी लगा कि आपके जो सहेली है, आपके दोस्त है, कभी बोली होगी कि हमको भी फिल्म में लेकर चलो?
देखिए, अब मेरी फ्रेंड सब तो मेरे में मेरी फ्रेंड सब मुझे भी बहुत सपोर्ट की, जो भी है वो बहुत सपोर्ट की, मेरे फैमिली से लेके मेरे दर्शक से लेके हर कोई मुझे सपोर्ट किया।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज तक ये नहीं बोला कि आप मुझे भी मूवी इंडस्ट्री में लेके चलिए।
<laughs> हम्म।
जी।
देख सकते हैं दोस्तों, बहुत अच्छा लगा इनसे बात करके और इनका जर्नी के बारे में थोड़ा आपको बता देते हैं। सोशल मीडिया पर जेसीबी पर चढ़ के डांस की लड़की और वायरल हो गई और उसके बाद से सोशल मीडिया का मतलब कि जो भी मतलब कि न्यूज़ चैनल का जमावड़ा लग गया, हज़ारों इंटरव्यू, हज़ारों इंटरव्यू के बाद से आपको कौन कैसे कॉल आया कि आप हमारे मूवी में आइए, आपको कौन बुलाया वहाँ पर?
वहाँ पर तो खैर उसमें के जो डायरेक्टर थे उन्होंने मुझे इन्फॉर्म किया कि हाँ आपको आना है, तो उन्होंने ही मुझे लेके गया।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। और आगे कुछ मूवी में काम वाम करने का मतलब कि कुछ उधर से आया है संदेश?
जी जी आया है, मुझे बहुत जल्द मुझे साउथ से भी ऑफ़र आया है और मैं बहुत जल्द आप लोग को साउथ में भी दिखने वाली हूँ।
साउथ से ऑफर आ गया है।
जी जी बिल्कुल, और बहुत जल्द साउथ में भी मैं आप लोग को दिखने वाली हूँ।
हम्म।
और आप लोग जैसे अभी प्यार सपोर्ट और आशीर्वाद बनाते हैं, बनाए रखते हैं, वैसे ही आगे भी बनाए रखिएगा।
हम्म। हम्म।
जी।
क्या लगता है कि अब रजनी जी का मतलब कि कैरियर फिल्म इंडस्ट्री में ही रहेगा?
जी जी, मेहनत की हूँ और पब्लिक का प्यार सपोर्ट मिला है तो क्यों नहीं रहेगा, ऑफ कोर्स रहेगा।
देख सकते हैं दोस्तों, बहुत अच्छा लगा इनसे मिलकर। अच्छा एक बात बताइए, अगर आपको देखा जाए तो इस समय जो भोजपुरी में जिस तरीका से मतलब कि देखा जाए अश्लील काम हो रहा है, उस पर दो शब्द मतलब सामान्य भाषा में आप क्या कहिएगा?
देखिए, मैं इस गंदे शब्द को तो अपने स्क्रीन पर नहीं लाना चाहती और ना ही मैं ऐसा करती हूँ और ना ही लाना चाहती हूँ।
हम्म।
लेकिन आप पूछ रहे हैं कि ये जो अश्लीलता फैला रहे हैं, तो अब तो उनको कोई रोक भी नहीं सकता है, क्योंकि इसमें बनाने वालों की भी और गाने वालों की दोनों की ही गलती है।
हम्म हम्म। हम्म।
जब वो गाएंगे नहीं तो बनाने वाले बनाएंगे नहीं, या फिर सुनने वाले सुनेंगे नहीं, और जब वो बनाएंगे नहीं, सुनेंगे नहीं, तो उनका गाना नहीं चलेगा तो वो गाएंगे भी नहीं।
हम्म। हम्म।
तो अब हम इन कन्फ्यूज़न को कैसे दूर करें या पब्लिक तक कैसे पहुंचाएं, बस आपके चैनल के माध्यम से हम पहुंचा सकते हैं कि जो अश्लील गाते हैं प्लीज़ वो भी गाना छोड़ दे और जो बनाते हैं वो भी बनाना छोड़ दे।
बहुत सारे लोग जो भी मतलब हैं, आप तो मान लीजिए इस इंडस्ट्री में अभी पहला कदम रखी है, तो आपसे जानना हमको ज़रूरी भी लगता है कि आपका सोच क्या कर रहा है।
जी जी बिल्कुल।
बहुत सारे लोग होते हैं कि जो जनता को मतलब कि गलत ठहराते हैं, इस पर आप क्या कहिएगा?
नहीं नहीं, पब्लिक गलत नहीं है और ना ही गाने वाले गलत है। एक सोच से मानिए तो पब्लिक भी गलत है और गाने वाले भी गलत है।
हम्म।
और एक तरीके से, से देखिए तो पब्लिक भी गलत नहीं है और गाने वाले भी गलत नहीं है, क्योंकि मैंने आपको अभी ही बताया कि जब सिंगर, जब गलत सिंगर जब गंदा गाएगा नहीं तो बनाने वाले कैसे बनाएंगे, वो तो इस दुनिया में रहेगा ही नहीं अश्लीलता।
हम्म। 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 हम्म।
और जब गा रहा है और वो बना रहा है तब तो उसका ट्रेंडिंग और बढ़ रहा है, तो उस पर तो वो गाएगा ही।
हम्म। हम्म।
बस वही बात है।
अच्छा, रजनी चौबे का पढ़ाई में मन लगता है फिल्म में जाने के बाद?
अरे लगता है, मतलब ऐसा थोड़ी है कि हम पढ़ते नहीं हैं, लगता है।
बहुत सारे लोग होते हैं कि जब मान लीजिए जैसे कि हम देखें तमाम लोगों का, जैसे छोटे छोटे जो लोग हैं, जैसे आर्यन बाबू हो गए और एक दो लोग हैं, वो बोलते हैं कि अगर हम मतलब बहुत कम पढ़ाई में टाइम मिलता है।
हाँ वो तो है, कम मिलता है, लेकिन मैनेज करके जो चलता है उसको पढ़ाई का टाइम मिल जाता है। अब दिन भर कोई रील्स या वीडियो या मूवी थोड़ी बनाते रहता है, पढ़ाई का भी समय होता है।
हम्म, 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 हम्म।
अब 24 घंटे में 24 घंटे लोग बनाते थोड़ी रहते हैं, पढ़ाई भी करते हैं।
अच्छा, आप बताइए कि अगर आप सोशल मीडिया पर ना रहती तो आगे चल के आपको मतलब क्या सबसे अच्छा लगता था, मतलब कि डॉक्टर बनना कि, कि मतलब किस में मन लगता था ज़्यादा?
अब ये जब मैं रील्स वीडियो नहीं बनाती तब आप इंटरव्यू लेते तो बता देते, लेकिन अभी तक तो मैंने कुछ सोचा ही नहीं था।
मतलब कुछ नहीं बताइएगा इस पर?
अरे मैं कुछ सोची ही नहीं थी तो मैं झूठ थोड़ी बता दूं कि हाँ मुझे डॉक्टर बनना है, ये बनना है, वो बनना है।
अच्छा, सबसे
मुझे बचपन से एक्ट्रेस बनना था, बनना है और आगे भी बनना चाहती हूँ, बस यही मेरा ड्रीम है।
चलिए एक और सवाल कर ही देते हैं, भोजपुरी में आपको पसंद कौन है सबसे ज़्यादा?
मुझे सारे लोग पसंद हैं।
सारे लोग?
हम्म।
सारे लोग तो नहीं पसंद आते हैं, किसी को भी नहीं आते हैं।
मुझे सारे लोग पसंद आते हैं क्योंकि सारे लोग अपने अपने जगह पे अच्छे हैं, अच्छे एक्ट्रेस हैं, अच्छा एक्टिंग करते हैं। मैं किसी को ऊपर नीचे तो नहीं कर सकती कि ये अच्छा है ये ख़राब है, सारे ही अच्छे हैं।
सारे अच्छे हैं ना, देख सकते हैं दोस्तों।
हम्म।
अच्छा, ऐसा डर नहीं ना है कि अगर हम एक को बोलेंगे तो एक से काम नहीं मिलेगा?
मतलब जो अब अब मैं डर जाऊंगी तो मैं आगे कैसे बढ़ पाऊंगी। तो ऐसी बात नहीं है कि मैं किसी को नीचा दिखा रही हूँ या फिर कुछ, सारे ही एक्ट्रेस अपनी अपनी जगह पे अच्छे हैं।
अच्छा, आप आप गाना वाना गाती हो कि नहीं?
हाँ गाते हैं।
एक हमारे दर्शकों को कोई अच्छा सा जो भी आपका गाना हो गाकर सुनाइए।
मेरा गाना तो नहीं, लेकिन अभी मैं फ़िलहाल में जिसके साथ अपना वीडियो बनाई हूँ, मतलब मेरा मूवी निकला है, मैं उन्हीं का गाना गाती हूँ। देखतनी मीठी मीठी मुस्की तू मारा तारा, टुकु टुकु ऐसे काहे निहार तारा, काथी चल तोरा मन में सावरिया हो, हटे हटवले ना हटे नजरिया हो, जनमा रे जान हो मरून कलर साड़िया, मन करे कसली भरे कवरिया हो, जनमा रे जान हो मरून कलर साड़िया।
बहुत अच्छा लगा। और आप लोग भी बताइएगा कि इनका जो गायकी है कैसा है और ये मेहनत कर रही है। आपका सोशल मीडिया पर आपको लोग देखना चाहेंगे तो किस माध्यम से देख सकते हैं?
मेरे इंस्टाग्राम आईडी का नाम है रजनी रोशनी और यूट्यूब का भी वही रजनी रोशनी ही है।
हम्म।
फेसबुक का भी एक है, उस पर भी रजनी रोशनी के नाम से है, क्योंकि आप लोग सोचते होंगे कि हमेशा रजनी रोशनी एक लोग का नाम दो नाम से कैसे है।
हम्म। हम्म हम्म, हम्म।
तो मुझे, मैं अपनी बहन का नाम, मेरा रोशनी है मेरी बहन का नाम, तो मुझे अपनी बहन के साथ अपना नाम लगाना मुझे अच्छा लगता है, इसीलिए मैं लगाती हूँ।
अच्छा लगता है।
मेरा नाम रजनी और मेरी बहन का नाम रोशनी, इसीलिए मैं लगाती हूँ।
अच्छा रजनी जी बताइए, अगर आपको कोई अपने घर पर बुलाना चाहता है, पार्टी में बुलाना चाहता है, फंक्शन में बुलाना चाहता है, तो आपको डांस के रूप में बुला, मतलब डांस के डांसर के रूप में बुलाएगा कि हीरोइन के रूप में बुलाएगा कि मतलब कि एक गायकी के रूप में बुलाएगा?
देखिए, मुझे किसी रूप में नहीं जाना है।
स्टेज शो नहीं करना है आपको?
नहीं नहीं, मुझे इस लाइन में जाना ही नहीं है, क्योंकि आजकल मैं देख रही हूँ कि लोग इसे किस नज़रिए से देख रहे हैं।
अच्छा। देखिए, अच्छा एक बात बताइए, कोई भी आदमी शुरू से ही मान लीजिए स्टार्टिंग करता है, चाहे स्टेज शो का हो गया, चाहे फिल्म का हो गया, चाहे डांस का हो गया, तो बहुत सारे लोग नहीं होता है कि जैसे कि आजकल जो भी वायरल होता है रील्स पर, उनको अपने जो कि प्रोग्राम में बुलाता है एक घंटा के लिए, दो घंटा के लिए कि चलिए हम उनको बुलाते हैं और डांस मतलब कि करेगी चाहे जो भी करेगी, तो इसमें कोई आपको देखने में गलत लग रहा है क्या?
देखिए, देखने में तो कुछ गलत नहीं लग रहा है, लेकिन मैंने आपको अभी-अभी बताया कि पब्लिक का सोच है, नज़रिया क्या है, ये सबसे पहले मायने रखता है।
हम्म।
आप जब मेरे पास इंटरव्यू लेने आए हैं तो मैं आपका नज़रिया या आपका सोच देख के ही मैं आपको इंटरव्यू देख रही हूँ, मैं दे रही हूँ आपको।
हम्म। हम्म। हम्म।
यदि सबका एक बार में नज़रिया पता चल जाता है किसका नज़रिया किसका मतलब जो भी है भाव वाव कैसा है, तो ही मैं इंटरव्यू दूंगी ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप गलत आदमी को गलत सवाल पूछेगा या फिर गलत आदमी को मैं इंटरव्यू थोड़ी दे दूंगी। बस वही बात है कि मैं स्टेज शो करने गई, कोई कुछ गलत बोले, कुछ गलत नज़रिए से देखे, मुझे वो पसंद नहीं है।
हम्म। अच्छा, वो पसंद नहीं।
जी, अब आप शायद समझ ही गए होंगे।
दोस्तों आपको बता दूं कि देखिए, अगर भोजपुरी में देखा जाए तो साफ़ सुथरा में देवी जो एक सिंगर है उनको भी देख लिया जाए, और जिस दिन से वायरल हुई, जिस दिन से अभी मतलब डायमंड स्टार सभी लोग के सामने वो ऐस, ऐसी जो कि गायिका है जो आज तक उनको अश्लील का धब्बा नहीं लगा, शायद उन्हीं के राह क्रमों पर ये चल रही है और आगे चलकर उन्हीं के जैसा बनने का प्रयास कर रहे हैं, जैसे इनका कहना है। तो बाकी आप लोग इस वीडियो को देखकर क्या सोच रहे हैं कमेंट में बताइएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और इनको भी सपोर्ट करिएगा। और कुछ कहिएगा हमारे दर्शकों से?
जी, मैं बस यही कहना चाहूँगी कि जैसे आप लोग प्यार सपोर्ट आशीर्वाद देते हैं इनके चैनल के माध्यम से, जितने लोग भी देख रहे हैं प्यार सपोर्ट आशीर्वाद जैसे देते हैं देते रहिए और मुझे भी सपोर्ट कीजिए और इन्हें भी कीजिए।